हेलो फ्रेंड्स आइम डॉक्टर मिनाक्षे बाजबेई आज मैं आपको बताऊंगे कि डिलिबरी के समय जो इपिशू टॉमी यानि नीचे के एरिया में जो टाका लगता है उसका कैसे दियान दखें और कब डॉक्टर से मिलें डिलिबरी के टाइम बच्चे होने के टाइम में जब टाका लगता है तो उसको इपिशू टॉमी कहते हैं और उस टाके को सिला जाता है दोस्तों सबसे बड़ा कन्फ्यूजन महिलाओं में यह होता है कि उस टाका को काटनी की जुरत है या नहीं तो आप सबसे पहले ध्यान रखें कि उस टाके को इस तरह के धागे से लगा जाता है जिसे काटनी की जुरत नहीं होती है यह खुद खुद घुल जाता है दूसरी बात आपका यदि पिशोटो में लगा हुआ है तो आप घर में डिस्चार्ज के बाद हॉस्पिटल से डिस्चार्ज के बाद आप घर में साब सफाई रखें मेंटेन पेरिनियल हैजीन को मेंटेन करें सावलोन और वाटर से उस एडिया को क्लीन करें होट एर बैक से थोड़ा सिकाई करें और डॉक्टर ने आपको जो एंटिवायोटिक और एनलजेसिक दिया है उस कूर्स को पूरा करें और साथ दिन बाद आप डॉक्टर से जाके मिलें और उस बीज में आप ट्राइ करें कि आपको कॉंस्टिपेशन नहीं हो साग, सबजी, दाल, दूद ये सब खाना है और फिर आपको साथ दिन बाद डॉक्टर से मिलना है दोस्तों मेरा ये विडियो ये पसंद है तिसे आप लाइक करें, सेर करें और सब्सक्राइब करें